नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Abhay Singh fearless world में स्वागत है। और आज हम लोग जानने वाले हैं rigging equipment के बारे में। अक्सर आप सुने होंगे कि रिगर आता है, रिगर फोरमैन आता है सामानों को उठाने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए। तो रिगर क्या करता है? रिगर उसके पास जो rigging equipment होते हैं उसको यूज़ करता है जिससे कि कोई सामान उठाया जाता है। तो rigging equipment जनरली आप देखे होंगे, अगर क्रेन का हुक है, जो सामान हम लोग उठाते हैं, जो भी हम लोग सामान उठाते हैं तो उसमें एक हुक होता है और हुक में बहुत सारी चीज़ों को फंसाया जाता है। ठीक है, ये हुक है और ये हुक लेच है, ये हुक है और इसमें फंसा के बहुत सारे सामानों को उठाया जाता है और यही काम तो रिगर करता है। और ये जितने भी हुक के नीचे के जो इक्विपमेंट्स आएंगे ना, वो सारे के सारे जो है वो rigging equipment के अंदर में आते हैं। तो यही अंतर है rigging equipment और lifting जो हमारा मशीन वगैरह है वो अलग है, जबकि ये सारे चीज़ rigging equipment में आते हैं। तो आइए जानते हैं rigging equipment में मेनली तीन चीज़ें आती हैं। एक तो आपका ये जो चेन आता है जो कि किसी चीज़ को बांध के उठाने के लिए यूज़ किया जाता है, और Steel wire rope आता है, और तीसरा आता है सॉफ्ट lifting equipment. यही तीन चीज़ें जो है काफ़ी आप देखेंगे इंडस्ट्री में यूज होता है और इन्हीं चीज़ों के कुछ कंपोनेंट यूज होते हैं डी सेकल वगैरह, ताकि और अच्छे से बांधा जा सके। बट मेनली यही तीन चीज़ें हैं, चेन, Steel wire rope और सॉफ्ट lifting equipment. तो जैसा कि आप फोटो में देख पा रहे हैं ये सब चेन है और चेन में भी अलग-अलग कैटेगरी हो सकते हैं और Steel wire rope भी कई तरीके का हो सकता है, है ना, और सॉफ्ट lifting equipment भी तरह-तरह के हो सकते हैं। स्टील में भी आप देखे होंगे चेन टाइप का बेल्ट आता है इसका, तो ये भी आपका स्टील में आ जाएगा। तो जनरली यही चीज़ें होती हैं, ये तीन चीज़ें मेनली मैंने कैटेगराइज किया है। अब आइए जानते हैं पहला चेन। चेन हम लोग काफ़ी यूज़ करते हैं। चेन इसलिए यूज़ करते हैं ना क्योंकि ये जल्दी घिसता नहीं है, इसका ज़्यादा दिन चलता है। उसके बाद ये फ्लेक्सिबल होता है, ये मतलब कि इसको बांधने में, इसको लपेट के ले जाने में बड़ी आसानी होती है, इसलिए चेन काफ़ी यूज होता है। और चेन के कंपोनेंट भी बहुत सारे अवेलेबल हैं। आप देखेंगे चेन ब्लॉक वगैरह जो है चेन, या ऐसे जगहों पे जहाँ बहुत हाई ज़्यादातर हीट है वहाँ पे, तो वहाँ भी हम लोग चेन का यूज करते हैं। और इसकी छोटा बड़ा इसको आसानी से हम लोग कर सकते हैं। चेन को हर एक लिंक में हम देखते हैं कि फंसा देते हैं, जैसे कि इसको छोटा करना है इस दोनों लिंक में हम लोग फंसा देंगे, इसको छोटा बड़ा करना आसानी होता है। और इसका स्टोरेज बड़ी ईजी होता है, आप इसको इकट्ठा करेंगे ना तो एक जगह ये सारा चेन जो है इकट्ठा हो जाएगा। तो इन कारणों से हम लोग चेन का यूज़ करते हैं। जबकि अगर मैं बेल्ट की बात करूँ तो बेल्ट क्या होता है कि एक तो ये बहुत सिंपल होता है, इसमें ज़्यादा खर्च नहीं आता है, उस चेन वगैरह से कम खर्चे में बन जाता है। उसके बाद ये सूटेबल फॉर फ्रेजाइल गुड्स के लिए, मान लेते हैं कोई ऐसा मटेरियल जो जल्दी टूट सकता है, ऐसे ऐसे चीज़ों के लिए इसको यूज़ करते हैं ताकि जो है जल्दी वो कोई सामान टूटे नहीं, क्योंकि कोने वगैरह पे अगर पड़ जाएगा ना तो ये चेन वगैरह तोड़ देगा, सीलिंग वगैरह तोड़ देगा। जबकि ये जैसे अगर एसी उठाना है, जैसे मान लेते हैं कोई फ्रिज उठाना है, ऐसे कोई भी चीज़ उठाना है तो वहाँ बेल्ट का ही प्रयोग करते हैं, जबकि बाकी चीज़ों का नहीं करते, क्योंकि ये सॉफ्ट होता है। उसके बाद जो है ये flexible, suitable for choke hitch, ये फ्लेक्सिबल तो होता ही है, आदमी के हाथ में अगर पकड़े तो छिलता नहीं है जल्दी, कटेगा नहीं। और ये चौक हिचिंग के लिए, मतलब कि इसको ऐसे अगर पाइप है तो इसको इसे लपेट के बांधने के लिए काफ़ी आसानी से इसको बांध सकते हैं, यानी कि ऐसे बांधने के लिए, जिसको ऐसे इस तरीके से, इस तरीके से बांधने के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं आसानी से। तो ये जो है चौक हिच के लिए भी काफ़ी अच्छा है। और इसका जो है वर्कर बहुत जल्दी पहचान लेते हैं कितना टन का है। जैसे अगर ये आप देख रहे हैं कि ये कितना येलो है, तो येलो मतलब तीन टन, तो इसमें कितनी सिलाई हैं, तीन सिलाई हैं, एक दो तीन आप देख रहे हैं, मतलब ये तीन टन के हैं। अगर कोई ये सिलाई नहीं पड़ पा रहा है तो इसका कलर भी देख के बता सकता है कि येलो मतलब तीन टन, ठीक है। तो इस तरह से अलग-अलग कलर जो है, जैसे ये पर्पल जो है इसमें एक सिलाई है तो ये एक टन का है, ठीक है। तो इस तरह से हम अलग-अलग कलर होते हैं और उससे आप पहचान जाएंगे। अब बात आ गई Steel wire rope. आप देखेंगे इंडस्ट्री में Steel wire rope भी काफ़ी यूज होता है। आप क्रेन में देखेंगे, चाहे बहुत सारे लिफ्टिंग जो है चैनल वगैरह उठाते हैं ना, तो wire rope sling का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। बेल्ट का तो यूज़ करते हैं, इसका भी है। तो ये क्या होता है, ये भी थोड़ा सा चेन से कम एक्सपेंसिव होता है और लाइट लाइट वेट होता है इसका। लेकिन इसका प्रॉब्लम ये होता है कि हाथ में इसका तार टूट जाए तो हाथ में छीलने वलने का चांस ज़्यादा रहता है और इसके तार हाथ में लगते ज़्यादा हैं, जल्दी मुड़ता नहीं है ये, तो इसीलिए बेल्ट वर्कर ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन ये भी इसका अपना एडवांटेज है। और ये रस्ट प्रोटेक्शन भी होता है, अगर डिप गैल्वेनाइज कर दे इसको तो ये रस्ट भी इसमें नहीं लगेगा। और अगर आप देखेंगे तो ये काफ़ी जो है आपको हेवी लोड में यूज़ किया जाता है उठाने में। जैसे आप देखेंगे क्रेन में सीलिंग तो नहीं लगता, सीलिंग जो लगता है उसमें बेल्ट नहीं लगता है, उसमें चेन जनरली नहीं लगता है। आप देखेंगे कि उसमें सीलिंग ही यूज ही किया जाता है। तो सीलिंग जो है हेवी लिफ्टिंग में काफ़ी इसको यूज़ किया जाता है, तो इसलिए देखेंगे कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है हेवी लिफ्टिंग में ये। अब अगर हम कंपैरिजन की बात करें तो आप जानते ही हैं तीनों का अपना अपना एडवांटेज है। मैंने कंपैरिजन वीडियो भी बनाया है तो उसमें आप देख सकते हैं ये तीनों का कंपैरिजन, ठीक है। ये कौन आपके लिए बेहतर होगा, कौन सा आपको ख़रीदना चाहिए, कौन सा आपको चुनना चाहिए, तो आप यहाँ पे इसको कंपैरिजन करके और ख़रीद सकते हैं। उसके बाद जो है आपको अगर चेन के बारे में समझना है तो ये कुछ चीज़ें समझना पड़ेगा, जैसे वर्किंग लोड लिमिट। तो आइए अब जानते हैं वर्किंग लोड लिमिट के बारे में। तो जितना कोई भी सीलिंग या बेल्ट जो भी है, जितना उसको ऑथोराइज किया गया है उठाने के लिए, सपोज मैंने बोला ये दो टन के लिए है, या तीन टन के लिए है। तो जितना इसको ऑथोराइज किया है, माने इसमें जितना लिखा हुआ है वह उसकी कैपेसिटी है, मतलब वर्किंग लोड लिमिट है। ये कौन ऑथोराइज करता है? उसका जो मैन्युफैक्चरर है, जो जिसने उस कंपनी ने बनाया है, उसने लिख दिया है कि आप इससे दो टन या तीन टन आप उठा सकते हैं, उठाइए। तो यही उसका होता है वर्क लोड लिमिट। अब बात आ गई कि breaking force क्या होता है। Breaking force हम लोग बोलते हैं कि जब हम किसी चीज़ को पकड़ के दोनों सी, दोनों सिरे को और खींचते हैं तो एक सर्टेन लोड के बाद वो टूट जाता है। तो वो क्या हो जा, हो जाता है उसका breaking force, यानी जितना पे वो टूट जाए उसको breaking force भी बोलते हैं, अल्टीमेट स्ट्रेंथ भी बोलते हैं उसको, क्योंकि यहाँ पे ही टूटता है ना, तो इसको कई जगह पे अल्टीमेट स्ट्रेंथ भी बोलते हैं। तो ये डिपेंड करता है अलग अलग जगह पे अलग अलग इसका नाम हम दे सकते हैं। तो ब्रेकिंग स्ट्रेंथ, अल्टीमेट स्ट्रेंथ, ये सेम नाम है। तो ये इस चीज़ को बोलते हैं, यानी कि जब तक वो टूटे नहीं तब तक वो कितना लोड ले सकता है उसको हम लोग बोल सकते हैं breaking force. अब बात आ गई Factor of Safety, S F भी बोलते हैं Safety factor. तो हम क्या करते हैं, हम जानते हैं कि हम टूटने का तो किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं करेंगे, तो इसलिए हम लोग जब किसी चीज़ को बनाएंगे तो एक लिमिट सेट करेंगे कि हम मान लेते हैं अगर पाँच टन उसका कैपेसिटी है तो हम एक टन ही उठाएंगे उसमें, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे। तो हमने कितना गुना ज़्यादा लोड अब उठा सकते थे, तो पाँच टन उठा सकते थे, लेकिन अभी हमको कितना उठाना है, एक टन ही उठाना है। तो दोनों को अगर डिवाइड करते हैं तो कितना आएगा, फाइव। तो ये फाइव जो है Factor of Safety, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कोई है दस टन उठा सकता है और उस पर लिखा है कि वो दो टन दो टन उठा सकता है, तो इसको अगर डिवाइड करते हैं तो फाइव आता है, तो ये फाइव क्या है उसका Factor of Safety. तो Factor of Safety जनरली क्या होता है, relation between the breaking force और उसका वर्क लोड लिमिट, ठीक है ना। तो इस चीज़ के हम लोग रिलेशन को हम लोग Factor of Safety बोलते हैं। और जनरली ये ये इसका फॉर्मूला ये है, Safety factor मतलब minimum breaking force divided by working load limit, यानी कि आप इसको अल्टीमेट स्ट्रेंथ भी बोल सकते हैं। और इसको ये जो मैं ग्राफ दिखा रहा हूँ ये लास्ट में समझाऊंगा आपको, बड़ी इजी समझ में आ जाएगा। अब बात आ गई कि Factor of Safety जो है जनरली हर कंपनियां यही स्टैंडर्ड है कि चेन का फोर रखना है और वायर का फाइव रखना है और सीलिंग का सेवन रखना है, ठीक है। तो ये इतना रखा जाता है। और कभी भी हम लोगों को सेफ वर्किंग लोड जो होता है, जितना हमारा उसके ऊपर लिखा है उससे ज़्यादा नहीं उठाना चाहिए, क्योंकि उससे ज़्यादा हो सकता है डायनेमिक लोड आ जाए, एकाएक झटका आ जाए, जर्क आ जाए, तो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा ना, तो फिर हमको सेफ्टी कहाँ रहा। इसीलिए हम लोग ये सब Factor of Safety को लेके रखते हैं। तो फोर फाइव सेवन आप याद रख सकते हैं। अगर एक चेन पे अगर लिखा है कि मान लीजिए कि वन टन उठा पा रहा है, इसका मतलब ये है कि उसको चार टन देने के बाद ही जाके टूटेगा, उसके पहले नहीं टूटेगा, तो ये कंपनियां ऐसे ही बना के बेचती है ताकि इजी हो। जबकि अगर सीलिंग पर लिखा है, कोई सीलिंग अगर दो टन का है और फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना है सेवन, तो ये तो उसका मैन्युफैक्चरर ने बताया है, यानी कि वर्कलोड लिमिट है। लेकिन इसका अल्टीमेट स्ट्रेंथ कितना हो जाएगा, कब ये टूटेगा, मिनिमम breaking force क्या होगी इसकी, तो दो गुणे सात यानी कि ये फोर्टीन टन हो जाएगा, ठीक है ना। I hope जो है आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग प्रूफ फोर्स, आप जानते हैं कि जब भी मैन्युफैक्चरर कोई चीज़ को बनाएगा तो उसका टेस्टिंग होगी और टेस्ट करके ही बेचेगा, और टेस्ट कब कितना तक करेगा, तोड़ हर चीज़ को अगर तोड़ दे तो फिर वो बेचेगा क्या, तो इसीलिए उसको पूरा breaking force तक नहीं चेक करता है, उसको उसको एक सर्टेन लिमिट कुछ बढ़ा के डबल या ट्रिपल है ना, या ढाई गुना ज़्यादा उसको फोर्स देता है। अगर वो टूट गया मतलब कि ख़राब है, अगर नहीं टूटा मतलब अच्छा है। इस तरह से उसकी टेस्टिंग होती है। जैसे मान लेते हैं एक क्रेन है और क्रेन उठाता है कितना, मान लेते हैं कि उसकी दस टन कैपेसिटी है, तो जब उसका टीपीआई होगा तो ये दस टन उसके बाद चेक नहीं किया जाएगा, ये मान लेते हैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव टन उससे उठा के देखा जाएगा। अगर वो उठा पा रहा है मतलब सही है, अगर नहीं उठा पा रहा है मतलब कि वो फेल है। देखिए इसका मतलब ये नहीं कि ये breaking force है उस पर क्रेन टूट जाएगा, क्योंकि इससे ज़्यादा भी उठाएगा, बट हम इसको इतना तक हम लोग टेस्ट कर लेंगे। तो ये बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग प्रूफ फोर्स, जिस पे उसको टेस्ट करके और बेचा जाता है दूसरे को। उसके बाद टोटल अल्टीमेट इलोंगेशन। आप जानते हैं जब किसी चीज़ को, अगर कोई भी चीज़ हो, चाहे लकड़ी हो चाहे प्लास्टिक हो चाहे कोई चीज़, जब उसको आप खींचते हैं तो खींचने के बाद जो है ना वो थोड़ा फैलेगा, मतलब कि अभी यहाँ से ऐसा हो जाएगा तब टूटेगा। तो ये क्या होता है, जब टूटने तक जितना उसमें उसकी लंबाई बढ़ती है उसको हम लोग बोलते हैं अल्टीमेट elongation. तो हर चीज़ थोड़ा सा बढ़ता है, ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ तुरंत टूट जाएगा, तो थोड़ा सा उसमें उसके लेंथ लेंथ चेंज होगा, उसके बाद वो टूट जाएगा, और इसको हम लोग बोलते हैं टफनेस, है ना। उसके बाद इफ़ेक्टिव लेंथ क्या होता है, हर तरह का जो सीलिंग वगैरह है उसका एक लेंथ होता है। अगर हम मैं बोलूँ कि जाओ आप पाँच मीटर का सीलिंग लेके आओ, है ना, तो आपको क्या करना है, इफेक्टिव लेंथ जो उस जो उसका लोड बियरिंग पॉइंट्स है ना, वहाँ से और दूसरे लोड बियरिंग पॉइंट तक नापना है। जैसे मान लेते हैं कि एक ये ये है और आपका इससे उठाना है, ये सीलिंग है एक तरह का, तो अब इसका इफेक्टिव लेंथ क्या होगा, तो ये यहाँ पे अगर हम हुक फंसाएंगे तो यहाँ फंसाएंगे, लोड देंगे तो यहाँ पे देंगे, तो इसके बीच की दूरी को हम नापेंगे। जैसे अगर ये बेल्ट है और इसको अगर नापना है तो यहाँ इसकी लोड बियरिंग होगी और यहाँ एक लोड बियरिंग होगी और दोनों के बीच में हम नाप देंगे। और इसको ऐसा नहीं कि बहुत ज़ोर से खींच के नापना है, सीधा रख दीजिए, रख के नाप लीजिए, वही उसका इफेक्टिव लेंथ है। अगर मैं आपको बोलूँ कि जाइए आप पाँच मीटर का सीलिंग खरीद के लेके आइए मार्केट से, तो उसका इफेक्टिव लेंथ ही लेंथ ही होगा उसके ऊपर। तो आप सीलिंग को नापेंगे तो अगर इस तरह का मान लेते हैं कि वो wire rope sling है, तो आप बस यहाँ से लेके ये मोटाई होगी तो अंदर से नापना है और यहाँ से अंदर तक नापना है और एक आप फीते से जो आपका मेजरिंग स्केल है उस पर नाप लेंगे और हो गया उसका इफेक्टिव लेंथ। तो इफेक्टिव लेंथ बहुत ज़रूरी है। जैसे ये आप सीलिंग देख रहे हैं, इसमें आपको भेजे जाओ नाप के सीलिंग खरीदो। अब सीलिंग खरीदने आप गए और कैसा खरीदेंगे आप, तो इसका ऐसा गोला तो रहेगा ही ये, तो आप पूरा नापोगे तो ये गलत हो जाएगा, जबकि अंदर अंदर ऐसे ऐसे नापता है, नापना है, जो कि इंडलेस जो सीलिंग होता है उसको हम लोग ऐसे नापते हैं। अगर आप कभी भी कोई चीज़ खरीदने जाते हैं तो मैन्युफैक्चरर उसके ऊपर एक टैग लगाता है, मतलब कि उसके बारे में सारी जानकारी रहेगी और आपको क्लियर हो जाएगा। तो वो डिपेंड करता है कि सबका अलग-अलग हो सकता है, लेकिन जनरली आप देखेंगे ना, तो मैं अगर एक बात करूँ वेब सीलिंग की, तो उसमें इस तरह का इन्फॉर्मेशन रहता है, जबकि अलग-अलग हो सकता है, थोड़ा सा चेंजिंग होता है। तो जो सप्लायर है वो सारे ये सारा इन्फॉर्मेशन उसमें टैग लगा के देता है, जिसमें कि आपको एक तो वर्क लोड लिमिट रहेगा, जैसे कि आप देख रहे हैं, यानी कि मैन्युफैक्चरर ने यहाँ पे कहा है कि ये तीन हज़ार किलो उठा पाएगा। तीन हज़ार किलो का मतलब हो गया तीन टन, और ये फाइव इंटू वन रेशियो है, मतलब इसका फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना है फाइव, यानी कि ये टूटने का लोड कितना लगेगा इस पर, पंद्रह टन देंगे तब तब भी जाके ये टूटेगा। इफेक्टिव लेंथ कितना है सिक्स मीटर, ठीक है। और ये सब अलग-अलग आप देख रहे हैं बांधने का तरीका है। तो ये होता है उस प्रोडक्ट पे सी मैन्युफैक्चरिंग मार्किंग भी रहता है कि ये कौन सा जगह का स्टैंडर्ड को फॉलो कर रहा है। उसके ऊपर आइडेंटिफिकेशन मार्क भी रहते हैं, जैसे आप देख रहे हैं सीरियल नंबर लगा है। मान लेते हैं कि आप इक्विपमेंट वगैरह बेच रहे हैं और सीरियल नंबर नहीं लगेगा तो आपने इंस्पेक्शन कैसे करेंगे, उसको चेक करेंगे, या आप, आपको अपना सीरियल नंबर डालना पड़ेगा। मान लेते हैं अगर वो फ्यूचर में टूट जाता है, अगर वो केस हो जाता है कोर्ट में, तो ये आप मैन्युफैक्चरर के ऊपर कैसे दावा कर सकते हैं कौन सा सीलिंग था वो, है ना। तो वो आपको आईडी वगैरह वहाँ पे, तो इसलिए हर चीज़ का जितने भी लिफ्टिंग है ना, ये सारे लोगों का एक आईडी मिलता है जिससे कि उसको ट्रैक किया जा सके अगर कुछ गलत होता है तो। उसके बाद जो है उसका ग्रेड, और उसके बाद में जैसे कि चेन वगैरह का ग्रेड लिखा रहेगा उसके ऊपर, मैन्युफैक्चरर नेम और सिंबल, जैसे आप देख रहे हैं ये सिम्प्लेक्स कंपनी है, उसका ये ट्रेडमार्क है, तो उसके सिंबल वगैरह हो सकते हैं। नंबर ऑफ लेग्स, अगर उसमें लेग्स ज़्यादा लगे हुए हैं तो वो चीज़ वो चीज़ भी उसमें बताया जा सकता है। तो ये सारा जो है प्रोडक्ट मार्किंग होता है, जो इन्फॉर्मेशन दिया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक सीलिंग है और सीलिंग के ऊपर लिखा हुआ है एट टन, और उसके बाद लिखा हुआ है कि यह आपका 1.5 मीटर इसका इफेक्टिव लेंथ है। यहाँ पे चूँकि टैग नहीं लगा सकते, बड़ी मुश्किल होता है। और ये उसके सीरियल नंबर ये जैसे 25 एम एम का है देख रहे हैं, ये उसका नंबर मार्किंग है। तो ऐसे जो है ये सेफ वर्किंग लोड लिखा हुआ है एट टन, मतलब ये क्या है, वर्क लोड लिमिट है, डब्ल्यू एल एल है ना। तो इसके अनुसार जो है होता है। अब स्टील वायर रोप भी है जो है अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं। जैसे इसमें दो कोर आता है जनरली, एक तो आता है कि फाइबर कोर आता है और एक स्टील कोर आता है, ठीक है। और इस तरह के जो है यूज होते हैं। तो फाइबर कोर का आता है, स्ट्रैंड कोर आता है, इंडिपेंडेंट वायर कोर, इस तरह के आते हैं, आप देख रहे हैं। तो ये कोर के अलग अलग टाइप है, आप देख रहे हैं यहाँ पे तीन कोर यहाँ पे दिखाया गया है और ये दोनों वायर ही है। इसके अंदर में स्टील कोर का है, ये भी स्टील कोर का है, बट थोड़ा सा अलग अलग डिजाइन है तो इसलिए, और ये फाइबर कोर है, ठीक है। तो इस तरह से आते हैं मार्केट में, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये यूरोपियन नॉर्म के ऊपर बता रहा हूँ, जबकि I S code भी इसी को फॉलो करता है अगर इंडिया की बात करें तो, और भी बाकी लोग सेम फॉलो करते हैं, थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते हैं बट स्टैंडर्ड सेम है लगभग। जैसा कि आप I S code की बात देख रहे हैं, ये I S code होता है उसके रिगार्डिंग, और I S code में भी आप देख रहे हैं कि सेम यहाँ पे फैक्टर ऑफ सेफ्टी सेम अगर वायर की बात करें तो फाइव रखा जाता है। अब वायर में जो है दो चीज़ें होती हैं, एक तो आप देख रहे हैं कि इसको कोर बोलते हैं, जो बीच वाला है उसको कोर बोलते हैं, इसमें वायर से बना होता है, और ये जो है पूरे वायर जो है घुमा रहता है उसको स्ट्रैंड बोलते हैं। यानी कुल मिला जुला के देखें तो आपका स्ट्रैंड में कितने वायर है, वायर होते हैं, तो इसको हम लोग एक नाम देते हैं जैसे सिक्स इंटू थर्टी सिक्स, यानी कि सिक्स स्ट्रैंड है और थर्टी सिक्स वायर है, इस तरह का नाम दिया जाता है। तो ये भी एक तरीका है आ, किसी वायर का नेम देने के लिए। तो जैसा कि आप इसमें अब इसका जो घुमावदार होता है ना, जो इसको हम लोग घुमाते हैं उसके अनुसार ये रेगुलर ले होता है, लैंग ले होता है, राइट राइट और लेफ्ट ले होता है। जैसे कि आप देख रहे हैं रेगुलर में ये क्या होता है, वायर जो है ना सीधा सीधा ऐसा रहेगा, ये रेगुलर ले बोलते हैं इसको। लेफ्ट रेगुलर ले में क्या होता है कि ये लेफ्ट की तरफ मुड़ा होता है, ये लेफ्ट की तरफ, बट इसके वायर भी ऐसे रेगुलर होते हैं। जैसे ये राइट था तो इसमें ऐसे मुड़ रहे हैं, तो ये अलग अलग तरीके का मुड़ने का। राइट लैंग ले, ये लैंग ले आप देख रहे हैं ये भी मुड़ रहा है और ये भी दोनों मुड़ रहा है साथ में, ऐसे दोनों साथ में मुड़ रहे हैं। तो ये कुछ वायर के टाइप हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि अगर हम एक wire rope sling की बात करें तो ये हाइट जो है आपको एच है, तो ये अगर ये डायमीटर डी है तो 50 इंटू डी ये जो है मिनिमम होना चाहिए, यानी कि ये जो है फिफ्टीन इंटू डी के आ, से बड़ा होना चाहिए। अब आइए जानते हैं स्टील रोप कंपोनेंट्स के बारे में। तो कंपोनेंट्स जो है आप देखे होंगे कि जैसे इसको हम लोग बोलते हैं फेरूल, है ना, दो रोप को ला के फंसा के और इसको अच्छे से दबा दिया जाता है और इसको फेरूल बोलते हैं। क्लैंपिंग थिम्बल है इस तरह का, जैसे इसमें क्लैंप लगा हुआ है और ये थिम्बल भी है, और एक केवल थिम्बल बोले तो इसको हम लोग केवल थिम्बल बोलते हैं, है ना। और उसके बाद स्टील रोप क्लैंप की बात करें तो स्टील रोप क्लैंप ये है जो कि हम लोग दो रोप को ला के और वहाँ पे हम लोग क्लैंप कर देते हैं, ये होता है। और मैंने फेरूल आपको बताया। तो ये सारे जो कंपोनेंट हैं जो कि स्टील रोप के यूज किए जाते हैं।
ये वैसा ही देख रहे हैं कि अब जो फेरूल है वो भी कई तरह का होता है, इस तरह का आप देख पा रहे हैं अलग-अलग तरीके का ये भी फेरूल होता है। तो आइए अब जानते हैं Steel wire rope के बारे में। ये बहुत ज़्यादा जो कॉमन यूज होते हैं इंडस्ट्रीज़ में वो है आपका 114 वायर, यानी कि टोटल इसमें 114 वायर रहेंगे और सिक्स इंटू नाइनटीन, सिक्स मतलब कि इसमें 6 टोटल स्ट्रैंड रहेंगे, इस तरह के ये टोटल 6 रहेंगे और इंटू नाइनटीन, एक स्ट्रैंड में 19 रहेगा, मतलब इसमें 19 टोटल वायर रहेंगे एक में। तो इस तरह से इसका नाम किया जा दिया जाता है। और टू सिक्सटीन वायर्स का आता है, one thirty three, two sixty five, one forty four. और ये अलग-अलग आप देख रहे हैं कि जो, अ, one four, one one four हो वह फाइबर कोर है, है ना, और इसकी डायमीटर जो है three to eight M M का जनरली होता है। तो इस तरीके से जो है इसके हम लोग जैसे 133 wire rope जो है one thirty three seven into nineteen का है, ये हॉट इन्वायरमेंट के लिए जनरली लोग प्रीफर करता है और ये स्टील कोर का होता है, ठीक है। अब Fill factor क्या होता है, जैसे कि कोई wire rope में जितना उसका, आप देखे होंगे कि ये स्टील है टोटल, ये स्टील रोप है, टोटल स्टील है, इसमें भी जबकि गैप होंगे, इसमें भी छोटे-छोटे गैप होंगे और इस बीच में खाली जगह रहता है, ये दोनों के रेशियो को हम लोग बोलते हैं Fill factor. यानी कि आप देख पा रहे हैं ए और इंटू एस, ये दोनों को अगर हम रेशियो निकाल दें तो हम लोग बोलते हैं Fill factor. और Fill factor जो है आपको जनरली एक 216 वायर का Fill factor 50% होता है, जबकि 0.40 से कम नहीं होना है Fill factor. जब भी हम बनाते हैं तो Fill factor इससे ज़्यादा होता है, इसी से अनुसार उसका स्ट्रेंथ भी निकलता है। अब Load table है Steel wire rope का, जनरली बहुत सारे Steel wire rope के ऊपर पंच करके लिखा जाता है, लेकिन जहाँ भी अगर नहीं लिखा हो ना तो आप इस तरह के चार्ट को भी प्रीफर कर सकते हैं, देख सकते हैं कि अगर 20 एम एम का वायर है तो कितना लोड लिफ्ट करेगा, 36 एम एम का वायर है तो कितना लोड लिफ्ट करेगा, 48 एम एम का है तो कितना लोड लिफ्ट करेगा, और अलग-अलग उठाने के तरीके के अनुसार भी उसको हम लोग बता सकते हैं कि वो कितना लोड लिफ्ट कर पाएगा। लोग चाहें तो खुद भी उसका निकाल सकते हैं लोड, और इसके फार्मूला होगा डब्लू जो वर्क लोड लिमिट है उसका होता है F minimum by into K T divide by J P और इंटू जी, और इसका मतलब यहाँ पे दिया गया है। ये फार्मूले को यूज़ करके भी हम लोग निकाल सकते हैं कि वो Steel wire rope कितना लोड लिफ्ट कर पाएगा।
अगर कोई सीलिंग का उस पर कोई टैग ना हो या उस पर कोई पंच करके लिखा ना हो कि वो कितना टन उठा पाएगा, तो उसके लिए क्या फार्मूला है आइए जानते हैं। तो अगर कोई wire rope सीलिंग है ये wire rope के ही बारे में बात कर रहा हूँ। तो अगर उसका डायमीटर हम इंच में नाप रहे हैं तो ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। अगर मिलीमीटर में नाप रहे हैं तो हम ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। तो अगर हम जैसे कि देख पा रहे हैं, अगर एक इंच का सीलिंग है, अगर उस स्क्वायर करके एट से गुणा करते हैं तो एट टन आ रहा है। उसी प्रकार वही सीलिंग अगर एक इंच को अगर एम एम में कन्वर्ट करते हैं तो 25.4 mm होगा और इसका स्क्वायर का अगर 12.4 से मल्टीप्लाई करते हैं तो लगभग एट टन का आ रहा है, दशमलव में थोड़ा सा बहुत माइनर कम है। तो आप देख पा रहे हैं कि दोनों जो है सेम वैल्यू दे पा रहा है। तो अगर आपको एम एम मालूम है तो ये फार्मूला यूज़ कर लीजिए, अगर आपको इंच में मालूम है तो ये फार्मूला यूज़ कर लीजिए। और डायमीटर नापने का सही तरीका ये है, आप देख रहे हैं ना, यहाँ टॉप से इस टॉप तक ऐसे मेजर करना है, जबकि ये जो है रॉन्ग तरीका है। तो I hope आपको मालूम चल गया होगा कि सीलिंग की कैपेसिटी कैसे कैलकुलेट करना है।
अब आइए जानते हैं कि inspection of wire rope sling. जब इंस्पेक्शन करने जाएंगे तो हम ये ध्यान देना है कि एक तो competent person inspection certificate available हो उसका, यानी कि टीपीआई वहाँ हुआ हो उस सीलिंग का। उसके बाद उसका कलर मार्किंग है कि नहीं, मतलब जो हम लोग उस महीने का कलर रखे हैं कि मतलब हर थ्री थ्री महीने पे कलर चेंज होता है, तो हमने इंस्पेक्शन करके उसका कलर किया है कि नहीं वो चेक कर लेना है। सेफ वर्किंग लोड उस पर मार्क है कि नहीं, क्योंकि सेफ वर्किंग लोड मार्क नहीं रहेगा तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। और साथ में उसका टेस्ट सर्टिफिकेट भी अवेलेबल होना चाहिए जो टीपीआई का हो। और उसके बाद जो है सीलिंग स्टोर्ड प्रॉपरली, जो है सीलिंग अच्छी जगह से रखा है कि नहीं, कहीं ऐसी जगह तो नहीं रखा है जहाँ पे उसमें रस्ट लग रहा है। और उसके बाद जो है सीलिंग में ये चेक करना है कि उसमें कहीं जंग तो नहीं लगा है, कहीं घिस तो नहीं गया है, कहीं कट तो नहीं गया है, कहीं प्रेस तो नहीं हो गया, दब दब के क्या होता है थोड़ा सा अलग हो जाता है, उसका डेंटिंग तो नहीं हुआ है, बर्ड केज तो नहीं बन गया, मतलब पूरा घूम तो नहीं गया, ट्विस्ट तो नहीं हो गया है, किनक तो नहीं बन गया है, और कोर तो नहीं हुआ, मतलब कोर से कटा तो नहीं है। तो ये हम ये चीज़ें देखते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये इसको बोलते हैं किनकिंग, इसको बोलते हैं डॉग डॉग लेग्स, इसको बोलते हैं बर्ड केजिंग, क्योंकि ये देख रहे हैं ना बर्ड का केज जैसा हो गया है। उसके बाद सीवियर वियर आप देख रहे हैं यहाँ पे हो गया है। इसको ब्रोकन वायर, इसमें दो तीन वायर हो सकता है टूट गए हैं। इस पर देख रहे हैं कोरोसिव कोरोजन हो गया है, मतलब कि जंग लग गया है। और फिटिंग इसके कुछ डैमेज यहाँ पे हो सकते हैं। उसके बाद तो इन सब सारे चीज़ों को देख के हम इंस्पेक्शन करते हैं। उसके बाद जो है अगर किसी वायर में अगर छः से कम एक ले में टूटा हो या तीन वायर एक स्ट्रैंड में टूट गया हो तो हम लोगों को जनरली चेंज कर देना चाहिए। और उसके बाद सीलिंग का डायमीटर यूनिफॉर्म होना चाहिए, एक बराबर होना चाहिए थ्रू आउट द लेंथ, है ना। अगर अगर टेन परसेंट से ज़्यादा उसका डायमीटर कम हो गया है मतलब इसको हटा देना चाहिए।
ये देखना है कि सीलिंग जो है मैकेनिकली स्प्लाइस्ड है कि नहीं। अगर स्प्लाइस्ड है तो हैंड और स्प्लाइस्ड और wire rope clamp not allowed generally करना चाहिए, क्योंकि wire rope क्लैम्प जो है अच्छे से पकड़ता नहीं है। ये कुछ डिफेक्ट्स हैं जो कि होते हैं। आप देखेंगे कि एब्रेजन कॉज्ड फेलियर, इसको कोरोसिव कॉज्ड फेलियर, ये कोर प्रोट्रूजन बोलते हैं, फटीग कॉज्ड फेलियर, इसको किंक्ड रोप बोलते हैं, टेंशन कॉज्ड फेलियर। अगर किसी वायर को काटना है तो काटने में ये ध्यान देना है कि हमको यहाँ पे ऐसे यहाँ पे बांध देना, यहाँ बांधना है और बांधने के बाद तब काटना है, नहीं तो ये क्या हो जाएगा, पूरा उभर जाएगा, खुल जाएगा ये। और ये काटने का ये तरीका है। और उसके बाद जो है हम लोग इस तरीके से बांध देते हैं। और अगर हमको मेजर करना है, मान लेते हैं किसी वायर को, तो हम लोग यहाँ इस तरीके से मेजर करेंगे, ये एक सही तरीका है, जबकि ये एक गलत तरीका है। अगर हमको wire rope को क्लैंप करना है, जनरली ये सब नहीं करना चाहिए, उतना अच्छा नहीं होता है, लेकिन अगर क्लैंप करना है तो हम इस तरीके से कर, कर सकते हैं। और इसमें ये तीन तरीका है, कौन सही है कौन गलत है आप बता सकते हैं। तो सही वही होता है जैसे कि आप ये इसको बोलते हैं लाइव लाइन, जो इधर से आता है जिस पे हम लोड देते हैं, और ये दूसरा एंड को हम बोलते हैं डेड एंड। नट का हिस्सा इधर होना चाहिए ऊपर में, लाइव, लाइव लाइन के साइड में, और ये प्रॉपर स्पेसिंग होनी चाहिए ताकि जो है वो अच्छे से पकड़ पाए, जबकि ये रॉन्ग प्रैक्टिस है और ये भी रॉन्ग प्रैक्टिस है।